saathiya namaskar, hamare channel Raman vidyarthi mein aapka bahut bahut swagat hai. Hindi ko angreji mein likhna sikhen ke aaj ke is video mein hum log बड़े आ की मात्रा वाले शब्दों को अंग्रेजी में लिखना सीखेंगे। यहाँ पर हमने बड़ी अंग्रेजी में लिखा हुआ है आपकी समझ के लिए, और यहाँ पर हम छोटी अंग्रेजी में आपको लिखकर बताएंगे और लिखना सिखाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला शब्द हमारा है राम। यहाँ पर हमने अलग अलग रंगों से लिखा है ताकि आपको पता रहे कि किस अक्षर के लिए कौन से अक्षर लिखे जाते हैं। ठीक है, हिंदी के कौन से अक्षर के लिए अंग्रेजी के कौन से अक्षर लिखे गए हैं। तो आइए शुरू करते हैं। जैसा कि शब्द का पहला अक्षर बड़ी अंग्रेजी का लिखा जाता है, लेकिन यहाँ पर हमने बड़ी अंग्रेजी को पहले लिख बता लिखकर बता दिया है आपको। यहाँ आपको सिखाने के लिए हम छोटी अंग्रेजी में ही लिखेंगे। ठीक है, तो हम हाथ से लिखने वाले अक्षरों में भी लिखेंगे और कंप्यूटर से और जो मोबाइल के कीबोर्ड में टाइपिंग वाले अक्षर होते हैं उनसे भी लिखेंगे, ताकि बहुत से लोग जो हैं मोबाइल पर ही लिखते हैं तो उनको भी अक्षरों की पहचान होती रहे। तो आइए शुरू करते हैं। पहले लिखते हैं हम टाइपिंग वाले अक्षरों में, लिखेंगे आर ए और एम, राम। ठीक है, और हाथ से लिखने वाले में लिखेंगे हम लोग आर ए एम, राम। ठीक, और दूसरा शब्द हमारा है माला। माला के लिए लिखेंगे एम ए एल ए, और हाथ से लिखने वाले में लिखेंगे एम ए एल ए। ठीक, अगला शब्द हमारा है धान। धान के लिए लिखेंगे हम लोग डी एच ए एन, धान, और डी एच ए एन, धान। ठीक, अगला शब्द हमारा है काम। काम के लिए लिखेंगे हम लोग के ए एम, काम, के ए एम, काम। ठीक, और अगला शब्द हमारा है राधा। राधा के लिए लिखेंगे R A D H A, Radha, R A D H A, Radha. ठीक है, अगला शब्द हमारा है काम। फिर से काम हमने दोबारा लिख दिया है, कोई बात नहीं, जितना अभ्यास किया जाए उतना अच्छा ही है। तो लिखेंगे के ए एम, काम, लिखेंगे के ए एम, काम। अगला शब्द हमारा है खास। खास के लिए लिखेंगे के और एच ए एस, के एच ए एस, खास। ठीक है, अगला शब्द हमारा है बादल। बादल के लिए लिखेंगे हम लोग बी ए डी ए एल, बादल। लिखेंगे हम लोग बी ए डी ए एल, बादल। और अगला शब्द हमारा है राज। राज, ये राज वो है जो राजा वाला राज होता है, राजा वाला या राजकुमार वाला वो राज है। उसके लिए लिखेंगे हम लोग आर और ए जे राज, ठीक है, आर ए जे राज। और एक राज होता है रहस्य वाला राज, ठीक है, तो उसके लिए लिखते हैं हम लोग R A R double A, ठीक है, आर डबल ए और जेड, ठीक है, राज लिखेंगे आर डबल ए और जेड, राज, ठीक। और अगला शब्द हमारा है राजा। राजा के लिए लिखेंगे हम लोग R A J A Raja, R A J A Raja, ठीक। अगला शब्द हमारा है रामदास। रामदास के लिए लिखेंगे हम लोग आर ए एम राम और D A S Das, R A M Ram D A S Das. तो दोस्तों यह था आज का वीडियो जिसमें हम लोगों ने आ की मात्रा वाले शब्दों को लिखना सीखा। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपको अंग्रेजी को सीखने में बहुत ही सहायक सिद्ध होगा। तो लाइक कर देना हमारे इस वीडियो को और हमारे चैनल Ramann Vidhyarthiii को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि हमने अपने चैनल पर बहुत ही सरल और बहुत बहुत ही व्यवहारिक तरीके से आपको हिंदी और अंग्रेजी लिखना पढ़ना सिखाया है। तो मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिंदी।